Corporate office का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Corporate office का मतलब होता है कि किसी भी कंपनी का जो मुख्य प्रशासनिक ऑफिस होता है, यानी कि जहां से उस कंपनी का मुख्य कामकाज देखा जाता है या जहां पर उस कंपनी के जो सबसे बड़े अधिकारी होते हैं वो जहां पर बैठते हैं, उस ऑफिस को Corporate office कहते हैं। यानी कि a corporate office is the main administrative center of a company or organization where key decisions are made and various departments operate. यानी कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि Corporate office उस मेन एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर को कहा जाता है जो किसी कंपनी के जहाँ पे जो सबसे बड़े अधिकारी होते हैं, मुख्य अधिकारी होते हैं, वो बैठते हैं और अलग-अलग डिपार्टमेंट वहाँ पर चलाए जाते हैं। It typically houses executives, management and administrative staff who oversee the company's functions and strategies. यानी कि इस Corporate office में जो है वहाँ उस कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स, मैनेजमेंट या एडमिनिस्ट्रेशन के वो लोग बैठते हैं जो कंपनी की स्ट्रेटजीज़ को या कंपनी के फंक्शंस को देखते हैं। The corporate office may also serves as a hub for communication और collaboration among employees from different locations. और यही जो Corporate office होता है ये कंपनी का मुख्य केंद्र ऑफिस होता है, यानी कि यहीं से जो है सारे एम्प्लॉयज़ के साथ कम्युनिकेशन किया जाता है या आपस में कोऑर्डिनेशन या कोलैबोरेशन किया जाता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।